रोड बनवाने की मांग और जंगली शुवर के उतपात से परिशान होकर आज चार गाउं के ग्रामीर कलेक्टेट पहुँचे और उन्होंने कलेक्टर की नाम डेपटी कलेक्टर को ग्यापन सौपा है वहीं उनका कहना है कि 75 वरसों से आज तक रोड पर मुरम भी नहीं डली है और सौर भी किरसी को नुकसान पहुचा रहा है इनी सब मांगों को लेकर आज वाए कलेक्टेट आए हैं और कलेक्टर की नाम ग्यापन सौपते हुए अपनी मांगों को जल्द पूरा करने की बात कही है क्या समस्य लेकर आए हुए आज कलेक्टेट देखी जैसा कि क्या है कि पिछले 75 सालों से लगतार दौाओं में जो एक चुनावी विवस्ता है उसको मानते हुए लोग इस विस्वास के साथ गोट कर रहा है कि हमें जो पृतिनीदी हम चुनेंगे वो कहीं न कहीं हमारी समस से आए खेत खलियान एक बहुत चोटी योजनाए सरकार की उस पर भी आस तक 75 सालों में काम नहीं कर पाए हैं जिससे लगबग 12 से 13 किलो मीटर की दूरी एस्ट्रा किसानों को घेरनी पड़ती है कनेक्टिविटी तूटी रहती है बारिस के समय के माँ मुख्यता ये है कि हम लोग बहुरी पार से सलिया का जो रोड है उस रोड को सरकार द्वारा पक्का रोड बनाया जाए और कहीं वो पक्का रोड ना बनावाए तो कम से कम उसमें मुरम डरा कर खेत खलियानी हो जरूर दी जाए मांग पूरी नहीं हुई तो पहला तो किसान ये एसास कराएंगे कि आप जो नेसनल हाई वे देखते हैं बहुरी पार के सामने वाला उसको बंद करने का प्रयास हम लोग और जोड तरीके से करते हैं क्या नाम है अपका शॉदी लूके என अपका का यूदन ये किसान रह devo किसान ही पर क्या समस्या सिछाओं चोपटर कर रहें और सरकार उसमा कोई ध्यान देती नहीं है क्या होको किसान को माड़ार है तो ना कोई मुआप जाया है ना कोच है, अगर मारो तो हम उन लोगों पेस मनता है, तो कितना नुकसान है, सुछर के? बहुत ज्यादा नुकसान है, उसका कोई सरवेह नहीं कराती सरकारा है, 50% के उंपाश नुकसान है, क्या मांगे आपके? किसान का बहुत नुकसान हो रहा है कि इसमें मूल मांग यह है कि 75 वर्चों से इनकी राओं की रूड नहीं बनी है जिसको लेकर यह लोगतंत्र का वहिसकार करने की बात कह रहा है और दूसरा जंगली शुवरों से इनकी फसल को नुकसान हो रहा है तो यह दो चीज है जिसके संब्द में कलेक्टर महुदा की नाम पर जयापन पश्क्रिक्टिया है अभी इनकी समझ्याओं को मानी कलेक्टर म पूंग नकी संग्याव लो परसंग उ हा है यहिएज्ग् झाल झाल